Please subscribe the channel to learn more.
T ratios of some particular angles, ठीक है। इसका चार्ट जो होता है, इसका टेबल जो होता है वो कैसा होता है, और उसको याद करना बहुत ईजी है। Sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta, cosec theta. इसको इरेज कर दे रहा हूं मैं। तो देखो यहाँ पर जो डिग्रीज होंगे, पांच डिग्रीज हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। पर्टिकुलर एंगल्स मतलब होते तो सारे एंगल्स है, है ना, पॉइंट में, मिनट्स में होते हैं, जो कि आईसीएसई का टॉपिक है। बीच बीच के सारे एंगल्स का लॉग टेबल दे दिया जाता है, ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल्स। थर्टी डिग्री, ये फोर्टी फाइव डिग्री, फोर्टी फाइव डिग्री, ये सिक्सटी डिग्री और ये नाइन्टी डिग्री, ठीक है। तो इसका स-, अभी देखो ये जीरो से वन की तरफ जाएगा। देखो मैं दो तीन तरीका बताऊंगा, ठीक है, और फिर लास्टली ये आता कहाँ से है, ये वैल्यूज निकलता कैसे है वो भी बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले मैं वैल्यू लिख रहा हूँ, आप थोड़ा ऑब्जर्व करो, यहीं से याद होना स्टार्ट हो जाएगा। अगर आपको याद नहीं है तो याद है तो रिवाइज कर लो। Sine zero equals to zero, sine thirty is equals to one by two, ये sine forty five is equal to one by root two, sine sixty equals to root three by two, sine ninety equals to one. देखो वैल्यू बढ़ता जा रहा है, ठीक है। याद करने के डिफरेंट डिफरेंट तरीका बताऊंगा। उसके बाद क्या होगा, ये उल्टा होता है, ये सारा जो है, अभी मैंने क्या पढ़ा कि these two are sine and cos are complementary to each other, मतलब जो नाइन्टी होगा वो यहाँ, देखो नाइन्टी जीरो में कितना ऐड करेंगे कि नाइन्टी आएगा, नाइन्टी मतलब उसका वाला वैल्यू यहाँ, थर्टी में कितना ऐड करूंगा कि नाइन्टी आएगा, सिक्सटी मतलब उसका वाला वैल्यू यहाँ, ठीक है, ये वाला वैल्यू यहाँ, ये यहाँ और ये यहाँ। अगर आपको सिर्फ एक लाइन याद है ये साइन थीटा, बस सारा का सारा आप निकाल सकते हो, ठीक है। अब अगर ये एक लाइन से दूसरे वाला लाइन बन गया, अब इन दोनों को आपस में डिवाइड करते जाओ, क्योंकि हमने अभी थोड़ी देर पहले कोशेंट रिलेशन पढ़ा था। कोशेंट रिलेशन में क्या था, sine by cos equal to tan, ठीक है, सब एक दूसरे से रिलेटेड है। Zero by one equals to zero, one by two, ये टू टू कट हो गया तो क्या बच गया, वन बाई रूट थ्री, ये रूट टू रूट टू पूरा का पूरा कट हो गया तो वन बच गया, ये टू और टू कट गया तो रूट थ्री, और one by zero is equals to इधर इन्फिनिटी और नॉट डिफाइंड, ठीक है, डिस्कस करूंगा इसको अभी। और ये वाला चीज़ कॉम्प्लीमेंट्री है किसका, कॉट का, तो आप इसको यहाँ लिखते जाओ बस, ये इन्फिनिटी और नॉट डिफाइंड, नॉट डिफाइंड हो गया, ये वाला यहाँ, ये यहाँ, ये यहाँ, ठीक है। एक बस आपको लाइन याद होना चाहिए साइन वाला, और उसको याद करने का बहुत सारा तरीका है, बताता हूँ मैं, ठीक है। और ये सेक क्या है, सेक कॉसेक का कॉम्प्लीमेंट्री है, तो अभी तक तो मैंने कॉसेक लिखा नहीं है। और सेक क्या है, सेक कॉस का रेसिप्रोकल है, तो आप इसको उल्टा करते जाओ, वन का उल्टा वन, इसका उल्टा टू बाई रूट थ्री, इसका उल्टा रूट टू, इसका उल्टा टू बाई वन मतलब टू, और इसका उल्टा इन्फिनिटी या फिर नॉट डिफाइंड, अब देखो कॉसेक क्या है, सेक का रेसिप्रोकल है, मतलब इसको यहाँ लिखते जाओ ऐसे जैसे मैंने किया ऊपर वाले को, टैन और कॉट को, तो ये इन्फिनिटी और not defined, two root two, two by root three, one, ठीक है। अब इसके बारे में ये है T ratios of some of some particular angles, ठीक है, T ratios of particular angles चलेगा। तो इसको याद करने के तरीके हैं, देखो साइन का जो वैल्यू होता है, साइन का वैल्यू तो चेंज होता है जीरो पे, थर्टी, फोर्टी फाइव, आपको तो एक ही लाइन याद करना है साइन, उसका बहुत सारा तरीका है, सिक्सटी और नाइन्टी। तो देखो ये अलग अलग पे क्या क्या वैल्यू बनेंगे, अलग अलग डिग्रीज पे क्या क्या वैल्यू बनेंगे। आपको क्या करना है, ये रूट में सारे नंबर को लिखना है रूट में, और अंदर में zero by four, one by four, two by four, three by four और फोर बाई फोर। देखो कितना आ गया, जीरो बाई फोर मतलब जीरो और जीरो का रूट मतलब आंसर जीरो, ठीक है। ये वाला फाइनल आंसर आ रहा है हमारा, ये फाइनल आ रहा है साइन का ही, ठीक है, साइन थीटा का ही हम वैल्यू निकाल रहे हैं। फोर का रूट कितना होता है टू और वन का वन, तो मतलब वन बाई टू, और ये टू बाई फोर मतलब वन बाई टू, और वन बाई टू को रूट में लेंगे तो वन बाई रूट टू, क्योंकि वन का रूट तो वन ही होता है, और ये ऊपर वाला तो रूट थ्री हो जाएगा, नीचे में रूट फोर का मतलब टू, फोर बाई फोर मतलब अंदर में वन है और वन का रूट होता है वन। देखो ये आ गया आंसर, ये एक तरीका से आ गया। दूसरा वाला तरीका देखो, मैं हाथ वाला तरीका बताता हूँ, फिंगर्स वाला, जो कि काफ़ी कॉमन भी आपको पता भी होगा, शायद नहीं पता है तो देख लो। आपको ये फिंगर्स इस तरीके से बनाना है, या फिर अपने फिंगर में भी आप लिख सकते हो, ठीक है, जैसे कि मैं यहाँ बनाता हूँ, और पांचों फिंगर में आपको कुछ ना कुछ डिग्रीज देना है। देखो ये लेफ्ट हैंड है, आपको लेफ्ट हैंड लेना है, और यहाँ आपने दे दिया जीरो डिग्री, ये जीरो डिग्री है, ये थर्टी डिग्री, ये फोर्टी फाइव डिग्री, ये सिक्सटी डिग्री और ये नाइन्टी। और ये तब तक काम आएगा, ये सारा जो याद करने का तरीका, जब तक आप इसको प्रैक्टिस नहीं करो। अगर आप पाँच दस क्वेश्चन बना लोगे ध्यान से, है ना, कंसंट्रेट करके, तो फिर ना इसका जरूरत है ना इसका जरूरत है, किसी चीज़ का जरूरत नहीं है, फिर आपको वो खुद ही याद हो जाएगा, हमेशा के लिए याद हो जाएगा। तो ये देखो, अगर जीरो, इसमें क्या करना है, आपका जो, जो बचा हुआ फिंगर्स है उसको रूट, उसको रूट के अंदर लिखना है, उसको रूट के अंदर लिखना है और नीचे में ऑलवेज टू लिखना है, ठीक है। तो बचा हुआ फिंगर्स मेरा कितना है, ये अगर जीरो है तो जीरो के नीचे बचा हुआ फिंगर्स कितना है, कुछ भी नहीं, तो जीरो। तो साइन जीरो का वैल्यू कितना आ गया, साइन जीरो डिग्री का वैल्यू आ गया जीरो, ठीक है, जीरो बाई ऊपर में रूट जीरो मतलब जीरो और जीरो बाई टू मतलब जीरो, ठीक है। अब साइन थर्टी का देख लो, साइन थर्टी मतलब यहाँ कितना फिंगर्स बचा है, एक फिंगर ये वाला, ठीक है। तो root one by two, root one by two मतलब रूट वन का वैल्यू तो वन ही होता है, तो वन बाई टू आ गया। देखो ये वाला हमारा फाइनल आंसर आ रहा है, ये वाला कॉलम में, ये वाला रो में हमारा फाइनल आंसर, ये साइन थीटा का अलग अलग वैल्यूज है। तो साइन थर्टी के बाद साइन फोर्टी फाइव ले लो आप, फोर्टी फाइव इस तरफ कितना फिंगर है, टू फिंगर है, तो हमने दिया root two, root two by two, root two by two आपको पता है टू को हम दो पार्ट में तोड़ सकते हैं, root two and root two, तो एक रूट टू एक रूट टू को कट कर दिया तो कितना आ गया आपके पास, वन बाई रूट टू।
अच्छा अब ये वाला देख लो, सिक्सटी डिग्री, सिक्सटी डिग्री के बाद आपके पास कितना फिंगर्स है, तीन फिंगर, तो root three by four, root three by two ले रहे हैं ना सब में, रूट थ्री बाई टू, तो यही आंसर हो गया आपका। साइन सिक्सटी का वैल्यू, इसमें कोई डिडक्शन नहीं होगा, तो रूट थ्री बाई टू। अच्छा साइन नाइन्टी आपका कितना फिंगर्स बच गया यहाँ से, फोर, तो root four by two, root four का मतलब टू और टू बाई टू मतलब वन हो गया। ये आपने दूसरा तरीका देख लिया, ठीक है। तो ये तरीका को आप नोट डाउन कर लो। और देखो एक ट्रेंड भी है इसमें, क्या, जीरो से हाफ, हाफ मतलब जीरो पॉइंट फाइव, और ये थोड़ा ज़्यादा जीरो पॉइंट सेवन के आसपास, ये जीरो पॉइंट एट फाइव के आसपास लगभग, और ये वन। तो इससे आप ये देख रहे हो कि साइन का वैल्यू डिग्री के साथ साथ बढ़ता जा रहा है, कॉस का वैल्यू जैसे जैसे डिग्री बढ़ रहा है कॉस का वैल्यू घट रहा है, टेन का वैल्यू भी बढ़ रहा है इन्फिनिटी की तरफ, कॉट का वैल्यू घट रहा है। आपको बस एक याद रखना है ये वाला, इसमें आप क्या नोटिस कर रहे हो कि sine zero equals to zero, ये तो आपको याद रखना ही रखना है, साइन नाइन्टी इक्वल्स टू वन, इससे क्या पता चला कि जीरो से आप नाइन्टी की तरफ जब जा रहे हो तो साइन का वैल्यू बढ़ रहा है। तो ये एक तरीका हो गया इसको ध्यान में रख के करने का, ये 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 डिफरेंट डिफरेंट तरीका आपने देख लिया, ठीक है, ये वाला। चलो अब इस कैसे आता है ये वैल्यूज, मैं इस टेबल को भी यहीं रहने दे रहा हूँ। इस तरफ मैं अलग अलग जो डिग्रीज है उसका ट्राइंगल बनाऊंगा और कैसे आता है ये वैल्यू ये डिस्कस करूंगा, ठीक है। इसको इरेज करता हूँ इस वाले पार्ट को। चलो पहले क्या लिया जाए आप बोलो। पहले मैं लेता हूँ थर्टी और सिक्सटी। अच्छा थर्टी डिग्री और सिक्सटी डिग्री लाने के लिए कैसा ट्राइंगल लेना होगा? ट्राइंगल नाइन्टी डिग्री ही रहना चाहिए। आप सोचो ट्राइंगल नाइन्टी डिग्री ही रहना चाहिए और मुझे थर्टी और सिक्सटी लेना है, तो कौन सा ट्राइंगल लेना होगा? मैं आपको तीन ऑप्शन दे रहा हूँ, ठीक है। इक्विलेटरल ट्राइंगल, आइसोसेलेस ट्राइंगल और स्केलन ट्राइंगल। स्केलन ट्राइंगल में तो डिग्रीज डिफरेंट डिफरेंट होंगे और नाइन्टी डिग्री आएगा नहीं, ठीक है। नाइन्टी डिग्री अगर आप ले लेते हो, एक डिफरेंट डिफरेंट डिग्रीज होंगे, तो इस, आ, कौन सा, कौन सा ट्राइंगल लोगे आप, ठीक है। आइसोसेलेस में क्या हो जाएगा, ये दोनों इक्वल हो जाएगा। आइसोसेलेस अगर दो साइड्स इक्वल है मतलब दो एंगल भी इक्वल हो जाते हैं, तो ये तो फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव हो गया। तो आपको कौन सा ट्राइंगल लेना होगा, इक्विलेटरल ट्राइंगल। इक्विलेटरल ट्राइंगल मैंने एक लिया, ठीक है, मैं मार्कर चेंज कर लेता हूँ। हम्म, ये इक्विलेटरल ट्राइंगल आपने लिया ए बी सी, और यहां से आपने एक परपेंडिकुलर ये डाल दिया इसमें, जो कि नाम हो गया यहाँ डी पॉइंट। अच्छा, we know that equilateral triangle divides the perpendicular altitude जो होता है, जो altitude divides the side into two equal halves, दो इक्वल इक्वल हाफ्स में बांटता है। That means जो एल्टीट्यूड होता है वही मीडियन होता है, वही एंगल बाइसेक्टर होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल में। यही आपका एंगल बाइसेक्टर भी है और यही मीडियन भी है, ठीक है। तो मीडियन है तो दो इक्वल हाफ्स में बांट रहा है। And let the sides of the triangle be two A, two A and two A, मतलब यहां से यहां तक टू ए, यहां से यहां तक टू ए है। तो अगर टू ए को मैंने हाफ हाफ बांट दिया तो ये कितना हो गया, यहां से यहां ए हो गया, ठीक है। तो अब ये वाले पार्ट को देख-, देखो आप, इसको इग्नोर कर दो आप, ठीक है। ये वाले पार्ट को देखो, मतलब in triangle A D C, A D C में आपको क्या क्या पता है, आपको पता है ए सी, ए सी कितना है टू ए, और क्या पता है डी सी, डी सी क्या है ए, आपको ए डी नहीं पता है। ए डी निकालने के लिए क्या यूज करना होगा, पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। By Pythagoras theorem By Pythagoras theorem hypotenuse का स्क्वायर माइनस बेस का स्क्वायर, मतलब ए सी का square minus D C square is equals to A D square. तो ए सी कितना है, टू ए, टू ए का होल स्क्वायर माइनस ए का whole square is equals to four A square minus A square that is three A square. तो ए डी का स्क्वायर आ गया आपका थ्री ए स्क्वायर, तो ए डी कितना हो गया, root three A square, that is root three और ए स्क्वायर में से बाहर निकल गया ए, तो A D is equals to root three A. आपको ये भी साइड मिल गया कि ये रूट थ्री ए है, यहाँ से यहाँ तक ये रूट थ्री ए है, रूट थ्री ए, ठीक है। अब आपको तीनों साइड्स पता है और ये आपका थीटा है। अच्छा थीटा कितना होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल में? इक्विलेटरल ट्रायंगल में ये भी 60, ये भी 60, हमने इक्विलेटरल ट्रायंगल लिया था तभी तो सारा साइड्स इक्वल था। अब अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो एंगल्स कितना होता है आपको पता है, 60 60 60। 60 में से मैंने क्या कहा था, यही एंगल बाइसेक्टर होता है और यही एल्टीट्यूड भी होता है और यही मीडियन भी सामने वाले को बांट देता है, मतलब यही मीडियन भी होता है। तो इससे ये पता चला कि ये वाला 60 जब था और एंगल को बाइसेक्ट किया है इक्वल, तो ये 30 डिग्री हो गया यहाँ से यहाँ तक, और ये वाला तो पहले से ही 60 था। अब हमें वो ट्राइंगल मिल गया क्या, 30 60 90, ठीक है, 30 60 90 मिल गया। अब देखो आप कि 60 से अगर आप देख रहे हो, मतलब साइन 60, साइन 60 का वैल्यू कितना होना चाहिए, साइन 60 मतलब थीटा पहले हम मान रहे थे अब तक, अब हम साइन 60 ले रहे हैं, ठीक है। 60 मतलब perpendicular by hypotenuse P by H, मेरा एंगल ऑफ साइट ये है, 60 से देख रहा हूँ, पी बाई एच, तो कितना हो गया root three A by hypotenuse two A, A और ए कट हो गया, क्या आ गया answer root three by two. आप देख लो साइन 60 का value root three by two, ठीक है। अच्छा साइन 30 देखो, सारा वैल्यू निकाल सकते हैं यहाँ से, कॉट सेक कॉसेक, मैं सिर्फ आपको दो दो निकाल के दिखा रहा हूँ, ठीक है। साइन 30, अगर आप 30 से देखते हो मतलब एंगल ऑफ साइट ये है, अगर आप यहाँ ऊपर से देख रहे हो तो परपेंडिकुलर ये वाला हो जाएगा और बेस बगल वाला, तो साइन 30 से देखने से परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस मतलब A by two A, A by two A, A और ए कैंसिल, तो हो गया वन बाई टू, देखो वन बाई टू आ गया। इस तरीके से आप सारा का सारा एंगल्स निकाल सकते हो। चलो और भी डिस्कस कर लेते हैं, नहीं तो कुछ बचा रह जाएगा इसमें, ठीक है। इसको आप नोट डाउन कर लो, मैं इरेज करता हूँ। तो साइन 60 और साइन 30 हमने निकाल लिया, कॉस 60 कॉस 30 ऐसे ही निकाल सकते हैं। कॉस 30 डिग्री, कॉस 30 बोलो ऊपर से अगर देखेंगे तो कॉस क्या होगा, ये बेस और base by hypo, root three A by two A, A और ए cut, root three by two आपका आंसर। देखो cos 30 root three by two, ये वाला भी हमें मिल गया, ठीक है। और ये निकालना है कॉस 60। एक बार मैं पहले ऐसा करूँ कि 30 डिग्री का सारा निकाल लो, तो कॉस और साइन तो हमने निकाल लिया था, कॉस हो गया, चलो टेन थर्टी देखो, टेन थर्टी यहीं से परपेंडिकुलर बाई बेस पी, अगर आप यहाँ से देख रहे हो सामने वाला perpendicular, perpendicular by base that is A by root three A, तो ए और ए कट गया, आंसर क्या आ गया वन बाई रूट थ्री। देखो वन बाई रूट थ्री, मैं डबल टिक लगाता जा रहा हूँ जो जो हम ढूंढते जा रहे हैं। Cot theta, cot thirty degree, तो कॉट मतलब कि बेस बाई परपेंडिकुलर, मतलब बेस ये है, अगर आप यहाँ से देख रहे हो तो बेस ये है और परपेंडिकुलर ये है, root three A by A, root three A by A, तो ये है आपका कैसे ये सारा एंगल्स आता है, ठीक है। अभी इससे पहले हमने याद करने का तरीका सीखा, अब ये जान रहे हैं कि कैसे आता है। कॉट 30 डिग्री मतलब कि 30 डिग्री में कॉट है, देखो रूट थ्री, थोड़ा सा आपको समझना होगा बस जीरो और नाइन्टी वाले में, बाकी ये तीनों जो कॉलम है ये काफ़ी ईजी है। थर्टी हो गया और बच गया sec thirty degree. Sec thirty degree मतलब थर्टी से देखो तो एच बाई बी क्या होगा, एच बाई बी, बी अगर वहां से देख रहे हैं तो बी तो ये है ना बगल वाला, एच बाई बी मतलब कि two A by root three A, A और A cut, two by root three, sec thirty two by root three, ठीक है, ये भी हो गया। अच्छा, आप चाहो तो यहाँ नाम भी लिख सकते हो ट्राइंगल का साइड्स का नाम, जैसे मैं एक लिख के दिखाता हूँ, cosec, cosec thirty degree, cosec का मतलब हाइपोटेनस बाई परपेंडिकुलर, तो हाइपोटेनस का नाम क्या है, ए सी, देखो ए सी बाई परपेंडिकुलर है डी सी, और ए सी का आपका वैल्यू है कितना, यहाँ से भी देख लो, ए सी का वैल्यू है टू ए और डी सी का वैल्यू है ए, ए और ए कट, वैल्यू आ गया आपका टू। थर्टी डिग्री का कॉलम पूरा कंप्लीट, सिक्सटी में हमने सिर्फ एक निकाला था, सिक्सटी का आगे का कॉलम्स निकालते हैं, ठीक है। अब इसको नोट डाउन कर लो, मैं इरेज कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद इसी ट्राइंगल से सिक्सटी डिग्री निकालना है, फिर हम दूसरा ट्राइंगल बनाएंगे फोर्टी डिग्री के लिए, फोर्टी फाइव के लिए। तो साइन हमने निकाल लिया है, तो कॉस सिक्सटी निकालना है, कॉस सिक्सटी डिग्री, सिक्सटी से देखो और बोलो कॉस क्या होगा, कॉस का मतलब होता है base by base by hypotenuse, ठीक है। तो बेस क्या है, बेस हमारा है यहाँ सिक्सटी से देख रहे हो तो डी सी और हाइपो है A C, D C by A C, D C का वैल्यू दिया है ए और हाइपो का वैल्यू है root three A, A by A C का वैल्यू है टू ए, तो ए और ए कट वन बाई टू, देखो कॉस सिक्सटी का वैल्यू वन बाई टू आ गया, ठीक है। Tan, tan sixty degree perpendicular by base, perpendicular क्या है ए डी और बेस है डी सी, ए डी और बेस है डी सी, ए डी का वैल्यू है रूट थ्री ए और डी सी है ए, रूट थ्री ए और ये ए, ए और ए कैंसिल, तो आपका आ गया रूट थ्री। अच्छा, उसके बाद टाइम के बाद कॉट निकाल लो, cot sixty degree, cot sixty degree क्या होगा, टेन का रेसिप्रोकल, सारी चीज़ों को दिमाग में एक साथ चलाते जाना है। ये टेन का रेसिप्रोकल मतलब बेस बाय परपेंडिकुलर मतलब इसका उल्टा, D C by D C by A D, A D था क्या, हाँ ए डी, तो ये हो गया A by root three A, मतलब ए और ए कैंसिल, तो one by root three answer, ठीक है। Sec sixty, sec sixty degree, अगर आप सिक्सटी डिग्री से देख रहे हो तो सेक क्या होता है, hypotenuse by base, hypotenuse by base मतलब A C by D C, A C by D C, और ए सी का वैल्यू है टू ए और डी सी का वैल्यू है ए, तो ए और ए कैंसिल, टू आ गया, ठीक है। देखो टू आ गया, ये सारा आ गया, लास्टली बच गया cosec sixty, cosec sixty degree. Cosec का मतलब होता है हाइपोटेनस बाई परपेंडिकुलर, मतलब two A by root three A, two A by root three A, two by root three answer, ठीक है, विजिबल है। चलो अब हम नेक्स्ट करते हैं, आप इसको नोट डाउन कर लो पॉज करके। अब हमारा कॉलम होगा ये फोर्टी फाइव वाला, फिर जीरो, फिर नाइन्टी। चलो इसको इरेज कर रहा हूँ मैं।
तो सब कुछ आना चाहिए आपको कि ये वैल्यूज आ कहाँ से रहे हैं, और याद करने का डिफरेंट डिफरेंट तरीका भी आना चाहिए और याद भी होना चाहिए, तभी बनेगा maths. ये अब मैं ये वाला कॉलम करता हूँ। 45 के लिए आप बोलो, अभी जो मैंने बनाया था 45 के लिए आपको कौन सा ट्राइंगल लेना होगा, isosceles right angle triangle, isosceles right angle triangle. तो ये हो गया ए बी सी, ठीक है। अगर आइसोसेलेस है तो ये दोनों साइड्स इक्वल है, तो मैं बोल सकता हूँ कि अगर ए है तो ये भी ए है, और अगर ये दोनों मुझे पता है तो मैं हाइपोटेनस निकाल सकता हूँ by using Pythagoras, by using Pythagoras theorem. तो ए सी का square is equals to A B square plus B C square, और ये भी ए स्क्वायर, ये भी ए स्क्वायर, तो कितना हो गया two A square. A C square अगर टू ए स्क्वायर है तो ए सी कितना होगा, under root two A square, root two A. ये आपको वैल्यू पता चल गया रूट टू ए। चलो अब हम लोग ये निकालते हैं। साइन 45 बोलो क्या होता है, 45 मतलब एंगल ऑफ साइट मेरा ये है 45, ये भी हो सकता है क्योंकि दोनों ही 45 है, तो आप ये वाला देखो क्योंकि ये थोड़ा ईजी होता है, आपको देखने में ईजी होगा ये। साइन 45 क्या होगा, परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, ठीक है, मतलब ए बी बाई ए सी, और ए बी आपका क्या है, A, A by root two A, that is A A cut one by root two. Cos 45 B C by A C, A by root two A, one by root two, ये दोनों वैल्यू सेम होता है, देखो ये दोनों हमारा निकल गया। अच्छा tan 45 कितना होगा, tan 45 perpendicular by base, तो अगर मैं साइड्स का नाम लिखूं तो A B by B C, A B by B C मतलब ए बाई ए, और ए बाई ए अगर कट हो गया तो क्या हो गया आपका answer 1। Tan 45 is equals to 1, और 1 क्या, ये सारा चीज़ क्या आ रहा है, ये रेशियो है, ये वैल्यू नहीं है, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है। ऐसा नहीं कि कोई भी ट्राइंगल होगा तो आपका इतना मीटर ही होगा, या इतना किलोमीटर या इतना सेंटीमीटर होगा, ये ratio, ratio will not change. जैसे मैं एक एग्जांपल देना चाहूँगा, अगर मान लो ये टेन, अ, साइन 30 डिग्री है, साइन 30 डिग्री आपको पता है कितना होता है, साइन 30 डिग्री वन बाई टू होता है, ठीक है, साइन 30 डिग्री वन बाई टू होता है। तो ये अगर 1 है मतलब परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, साइन का मतलब क्या होता है पी बाई एच, ठीक है, ये वाला चीज देख लीजिए, ये डिफरेंट है, इसके अलग है। तो परपेंडिकुलर 1 है अगर, तो हाइपोटेनस कितना है 2 है, तो ये क्या है 1 और 2 मीटर सेंटीमीटर नहीं, ये रेशियो है, मीटर सेंटीमीटर भी हो सकता है, ये रेशियो है। अगर मैं इस ट्राइंगल को बढ़ा दूँ और मैं इसको 100 कर दूँ, ये वाला जो है ये साइड हो गया परपेंडिकुलर जो है उसको अगर 100 कर दूँ तो ये कितना हो जाएगा, ये, ये जो यहाँ से यहाँ तक बढ़ा, यहाँ से यहाँ तक, ये 200 हो गया, ठीक है। कहने का मतलब अभी भी ये कितना के रेशियो में है, वन बाई टू के रेशियो में। अगर साइन 30 होगा तो ये ऑलवेज वन बाई टू के रेशियो में ही होगा। तो वही अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि the value of trigonometry, value of trigonometric ratios will not depend on the angle, it will depend on the, it will not depend on the size, it will depend on the angle. ये एंगल पे डिपेंड करेगा, साइज पे नहीं, ठीक है।
तो अभी मैंने क्या निकाला, tan 45, tan 45 के बाद क्या है, कॉट 45। कॉट 45 आपको पता है कि बेस बाई परपेंडिकुलर मतलब इसका उल्टा, रेसिप्रोकल ए बाई ए मतलब 1। अच्छा सेक 45, 45 से देखो, सेक बोलो हाइपोटेनस बाई बेस, हाइपोटेनस मतलब ए सी और बेस मतलब बी सी, तो root two A by A that is root two. देखो ये वाला आ गया रूट टू, ये ऊपर का भी दोनों निकल गया, लास्टली ये बच गया क्या, कॉसेक 45। कॉसेक 45 मतलब hypotenuse by, hypotenuse by perpendicular, A C by A B, root two A by A that is A और ए कट, तो आंसर आ गया रूट टू। अब आप इसको भी जल्दी से पॉज करके नोट डाउन कर लो, फिर मैं आगे बताता हूँ। बहुत अभी एक्सरसाइज का बहुत सारा क्वेश्चंस बाकी है, अभी तो सिर्फ हम कंसेप्ट में ही है। इसके बाद आइडेंटिटीज बहुत छोटा सा है, उसको थोड़ा समझना है, उसके बाद हम क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, फिर क्वेश्चन में आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। चलो मैं इरेज कर दूँ। तो ये था 45 डिग्री वाला। इसके बाद हमारा क्या है, जीरो ले लो या 90, कोई भी। जीरो करता हूँ पहले। तो देखो जीरो डिग्री बनाने के लिए ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है क्या करना। तो जीरो डिग्री के लिए आप ये ट्राइंगल बनाओगे, ये ए बी सी और ये थीटा मैंने लिया, ठीक है, और ये 90 डिग्री होगा, ठीक है। तो 90 डिग्री में ही पाइथागोरस बनता है, लेकिन इस थीटा को मुझे 0 डिग्री बनाना है। मतलब आप इसको इतना छोटा करते जाओ, ये 0 डिग्री कैसे होगा, इतना छोटा करते जाओ कि एक ऐसा टाइम आएगा कि ये हाइपोटेनस आके बेस पे मिल जाएगा। ये जो बेस है हमारा वाई, ये एक्स और ये आर, तो r is equals to Y हो जाएगा, r is equals to Y, इतना छोटा होता जाएगा ये हाइपोटेनस के आके बेस में मिल जाएगा। और ये ए बी कितना हो जाएगा, A B is equals to zero, that is X is equals to zero. मैं इसको अलग से लिख दे रहा हूँ यहाँ, that is A B is equals to X is equals to zero. और ए सी, ए सी जो है, ए सी और बी सी दोनों इक्वल हो जाएगा, किसके, आपस में, जो भी है इसका यूनिट, वो जितना भी मेजरमेंट है उसके इक्वल हो जाएगा, ठीक है। अब चलो इसको हम, अ, साइन, टेन और कॉस के एंगल से देखते हैं, ठीक है। तो साइन जीरो डिग्री क्या होगा बोलो, sine zero degree, sine zero degree equals to perpendicular by hypotenuse. अगर मैं यहां से देख रहा हूं, ये मेरा एंगल ऑफ साइट है, जीरो से देख रहा हूं मैं, ये मिलते मिलते ऐसा टाइम आया कि ये लाइन इसमें मिल गया और ये बन गया जीरो डिग्री, ये आपका जीरो डिग्री हो गया। तो यहां से अगर आप देख रहे हो तो परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, परपेंडिकुलर कितना है हमारा, परपेंडिकुलर ये है A B, A B by hypotenuse A C. अब बोलो ए बी क्या है, ए बी है zero, and zero by anything, चाहे वो आप आर लो या वाई लो, zero by Y, zero by R, hypotenuse तो आर था ना, zero by R is equal to zero, that is why sine zero का वैल्यू जीरो होता है, ठीक है। ये वाला निकल गया हमारा। कॉस थीटा देखो आप, कॉस जीरो डिग्री, कॉस का मतलब base by hypotenuse, base by hypotenuse, B C by A C, और बी सी कितना है, बी सी है वाई, हाइपोटेनस है आर, तो वाई, वाई का वैल्यू जो है वही आर का वैल्यू है, तो मैं लिख सकता हूँ R by R, that is one. तो आपको कॉस जीरो डिग्री मिल गया वन, जो कि यहाँ लिखा हुआ है पहले से। अच्छा टेन, ये आप देख रहे हो कि ये सारा डिग्रीज कैसे आ रहा है, जीरो डिग्री, टेन जीरो मतलब परपेंडिकुलर बाई, अ, बेस, या फिर आप बोल सकते हो sine zero by cos zero, ये भी बोल सकते हो आप sine zero by cos zero.
Sine zero degree by cos zero degree. तो साइन जीरो का वैल्यू जीरो है, कॉस जीरो का वैल्यू वन है, and zero by one is zero. देखो zero by one is zero, ठीक है। अच्छा, अब आप ये तीन निकल गया, इन तीनों का रेसिप्रोकल कर लो। कहने का मतलब cot, cot zero degree one by tan होता है, आपने पढ़ा अभी reciprocal, reciprocal relation of T ratios. तो टेन जीरो का रेसिप्रोकल होता है, मतलब टेन का वैल्यू जीरो है तो one by zero, and one by zero क्या होता है, इन्फाइनाइट। और ये भी हो सकता था, ये भी हो सकता था कि ये नॉट डिफाइंड हो। नॉट डिफाइंड क्यों होगा अभी मैं यहाँ बता दूंगा, इसमें आपको पता चल जाएगा। यहाँ भी आप जान सकते हो नॉट डिफाइंड इसलिए होगा कि कॉट का मतलब क्या होता है, चलो अलग से इसको करते हैं फिर क्लियर होगा नॉट डिफाइंड क्यों होता है। इन्फिनिटी तो आपको समझ में आ रहा है, one by zero is equal to infinity, मतलब कि वन को, जीरो को किस नंबर से मल्टीप्लाई करोगे कि वन आएगा, तो एक कोई बहुत बड़ा नंबर होगा जिससे मल्टीप्लाई करने से वन आएगा, ठीक है, तो वो, वो हो गया। अच्छा, कॉट थीटा आप नॉट डिफाइंड के लिए थोड़ा कंफ्यूज होंगे तो मैं बता दे रहा हूँ कि नॉट डिफाइंड के लिए आपको क्या लेना है। वैसे तो होता है इसका फॉर्मूला क्या है, B by P, cot theta का बी बाई पी। बेस क्या है आपका, बेस ये है और परपेंडिकुलर ये है। तो हो सकता है कि ये बेस कुछ भी हो, हमें पता नहीं है, है ना, ये बेस कुछ भी हो सकता है या फिर इन्फानाइट भी हो सकता है, ठीक है, मतलब कुछ भी हो सकता है। तो जीरो को किस नंबर से मल्टीप्लाई करोगे कि इन्फानाइट आएगा, तो वो नॉट डिफाइंड हो गया, ठीक है। ये लाइन कुछ भी हो सकता है, आपको नहीं पता है। तो जैसे कि मान लो वन लाने के लिए मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, one by zero is equal to infinite, लेकिन, अ, suppose seven by zero is equal to, ये भी इन्फानाइट होगा, लेकिन कौन सा वाला मतलब आगे में कौन सा नंबर होगा आपको पता नहीं है, तो उसके लिए सबसे बेस्ट आंसर है नॉट डिफाइंड, ठीक है, नॉट डिफाइंड, क्योंकि आपको ये नहीं पता। देखो सेवन बाई जीरो तो इन्फानाइट होगा, इन्फानाइट में कौन सा जो है वैल्यू क्या है आपको पता नहीं है, लेकिन जब यहाँ पर आपको ये ऊपर वाला ही पता ना हो, मेरे कहने का मतलब ये है, आपको जब ये बेस पता नहीं हो, बेस तो पता नहीं है, उस सिचुएशन में ये नॉट डिफाइंड हो जाता है, ठीक है। चलो ये हो गया हमारा कॉट जीरो डिग्री। और क्या क्या बच गया, सेक और कॉसेक, वो मैं यहाँ लिख रहा हूँ, सेक और कॉसेक। सेक जीरो डिग्री क्या होता है, sec zero degree is equals to hypotenuse by base, cos का उल्टा। तो कॉस कितना आया हमारा वन, आप डायरेक्टली बोल सकते हो वन का उल्टा मतलब वन बाई वन तो वन ही आएगा, या फिर यहां से देख लो हाइपोटेनस कितना है आर है, और बेस कितना है वाई है, और दोनों में आर बाई आर लिख सकता हूं, मतलब वन आ गया। देखो sec zero degree is equal to one, ये भी हमने डिस्कस कर लिया, बच गया ये cosec. Cosec, cosec zero degree is equals to hypotenuse by perpendicular, hypotenuse कितना है आर है, परपेंडिकुलर कितना है जीरो है, तो किसी भी नंबर को आप जीरो से डिवाइड करोगे तो इन्फिनिटी आएगा, और अगर वो पता नहीं है तो नॉट डिफाइंड, ठीक है। तो not defined will be the best answer. आपसे जब पूछा जाएगा कि आंसर अगर दोनों ऑप्शन में आता है तो आप नॉट डिफाइंड लगाओगे, और अगर सिर्फ एक ये या ये रहता है तो जो ऑप्शन में रहेगा वही लगाओगे आप, ठीक है। तो ये हो गया हमारा जीरो डिग्री। मैं इरेज करता हूँ इसको, ठीक है, आप नोट डाउन कर लीजिए। चलो ठीक है, जीरो डिग्री वाला भी सारा क्लियर हो गया। अब इसी ट्राइंगल मैं यहाँ पर इसको रहने देता हूँ ताकि आप थोड़ा उसको कंफ्यू-, कंफ्यूज नहीं होगे, ठीक है, आप उसको रिलेट कर पाओगे कि मैं क्या बना रहा हूँ। अब अगर नाइन्टी डिग्री बनाना है मुझे तो बोलो ये नाइन्टी डिग्री कैसे हो पाएगा। ए बी सी है, और हम कहाँ से जहाँ से देखते हैं उसी को तो थीटा बोलते हैं ना, ये वाला। तो ये तो ऑलरेडी 90 डिग्री है, तो यहाँ से नहीं देखना है। कहने का मतलब इसको जहाँ से आप देख रहे हो उसको 90 डिग्री बनाना है। तो उसके लिए आपके पास दो ऑप्शन है, या तो इस लाइन को, या तो इस लाइन को ऐसा करते जाओ कि आप जहाँ से देख रहे हो वो एक वक्त में ऐसा हो जाए, ठीक है, ऐसा। अब तो ये ट्राइंगल रहा ही नहीं, लेकिन ट्राइंगल ये बनेगा। Parallel line meets at infinity, parallel lines कहाँ मिलते हैं, इन्फिनिटी में मिलते हैं। तो ये भी हो सकता है, लेकिन इससे बेटर एक ट्राइंगल है ये वाला, ये। इसमें आप क्या कर सकते हो कि इस थीटा को 90 डिग्री बनाने के लिए आप इसको 90 के ऊपर ही ले आओ। 90 के ऊपर लाने के लिए आपको ये लाइन को थोड़ा थोड़ा आपको थीटा को सामने शिफ्ट करना होगा, यहाँ यहाँ, ठीक है, आप सामने शिफ्ट होते जाओ, ये हो गया, ये हो गया। अब देखो ये डिग्री बड़ा होता जा रहा है, मान लो 30 होगा, 30 से 45, 60, 75, अब ये 90 की तरफ आ रहा है और ये हो गया 90, ठीक है। अब जो आप देख रहे हो वो भी 90 है और जो पहले से 90 था परपेंडिकुलर वो तो है ही। कहने का मतलब कि ए बी और सी, ये सी यहाँ आता गया, ठीक है, सी आता गया और ये लास्टली सी यहाँ आ गया। तो B and C coincide on each other, point B, point B and C coincide on each other, each other, ठीक है। अब आप बोलो कि कोइंसाइड ऑन ईच अदर, ठीक है। अब यहाँ से हमें कुछ पता करना है कि आपका ये x और ये y और ये r, ठीक है, x y r। तो परपेंडिकुलर क्या हो गया, perpendicular is that means A B, A B x है और इसे मैं ब्रैकेट में परपेंडिकुलर लिख दे रहा हूं, और A C, A C A B के इक्वल हो गया। देखो ये यहाँ आता गया और ये दोनों इक्वल हो गया, तो ए सी भी एक्स हो गया है। कहने का मतलब जो आर था वो भी अब एक्स हो गया, और वो क्या था, वो हाइपोटेनस है, हाइपोटेनस, ठीक है। और ये बी सी, बी सी छोटा होता गया, छोटा होता गया, और बी सी कितना हो गया, बी सी जीरो हो गया, ठीक है। मतलब y is equal to zero, ये जो y था ये जीरो हो गया, ठीक है। आप इसको यहाँ ऐसे लिख सकते हो, मतलब ये क्या था हमारा, बेस था, ठीक है। तो अब आगे क्या करना है, आगे हम लोगों को एक एक साइन जो टी रेशियो जो हमने पढ़ा है ये सारा एक एक पे रख के देखना है। तो साइन 90 डिग्री क्या होगा, साइन 90, साइन का मतलब परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, इस वाले ट्रायंगल में देख रहे हैं, ठीक है। परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस मतलब A B by A C, A B by A C. तो ए बी कितना है हमारा, ए बी एक्स है, ए सी आर है, और एक्स और आर दोनों इक्वल है, तो इसे बोल सकते हैं कि एक्स बाई एक्स या आर बाई are जो भी दोनों एक ही है, वन आ गया। Therefore sine ninety equals to one, ठीक है। बाकी मैं ये ऊपर वाला इरेज करता हूँ ताकि और भी आगे कॉस 90 टेन 90 कर सकूँ। कॉस 90 क्या होगा, cos 90 degree is equals to base by hypotenuse, ठीक है, बी बाई हाइपोटेनस मतलब B C by A C, B C by A C, B C कितना है वाई, ए सी कितना है आर, और ये वाई क्या हो गया है, मैंने यहाँ लिखा था वाई जीरो हो गया है, तो zero by R is equals to zero, that is why cos 90 is equals to zero. Tan 90 कितना होगा, टेन नाइनटी, टेन का मतलब होता है साइन बाई कॉस, या फिर देखो टेन आप यहाँ से देख लो, perpendicular by base, perpendicular by base, तो परपेंडिकुलर कितना हमारा ए बी है, A B by base B C है, तो बी और सी तो यहाँ कोइंसाइड कर गया, मतलब बी सी जीरो है। अब नीचे वाला जीरो है और ऊपर हमें पता नहीं है, ऊपर हमें पता नहीं है कि वो कितना है। जब ये अनआइडेंटिफाइड हो, ये पता नहीं हो हमारे पास कि ये कितना है, तो इसका बेस्ट आंसर क्या होगा, नॉट डिफाइंड, और अगर पता हो तो इन्फिनिटी। तो ये दोनों में से कोई भी आंसर हो सकता है, ठीक है, बेस्ट ये है। चलो इसी तरह से आप इसका रेसिप्रोकल कर लेना, मैं डायरेक्ट लिखता हूँ कॉट थीटा, कॉट 90, थीटा नहीं, अभी हम एक पर्टिकुलर एंगल के लिए पढ़ रहे हैं 90 डिग्री के लिए, तो कॉट 90 टेन का उल्टा, और टेन का उल्टा मतलब zero by anything is equal to zero, मैंने डायरेक्ट लिख दिया, ठीक है, कॉट 90 जीरो, देखो, ठीक है, सारा हो गया ये। अब बोलो ये सेक, सेक 90 कॉस का उल्टा, कॉस कितना है देखो, कॉस जीरो, और जीरो का उल्टा क्या होगा, इन्फिनिटी और नॉट डिफाइंड। जब उसको आप इस ट्राइंगल से रिलेट करोगे तो इन्फिनिटी और नॉट डिफाइंड आएगा। अच्छा कॉसेक, कॉसेक साइन का उल्टा, साइन कितना है, वन है, cosec is the reciprocal of cosec 90 is reciprocal of sine 90, ठीक है, और साइन 90 का वैल्यू वन है, देयरफॉर वन आ गया आंसर हमारा। तो इसके साथ T ratios with, uh, of some particular angles, T ratios of some particular angles, some लिख भी सकते हो, सम पर्टिकुलर एंगल्स, ये हमारा कंप्लीट हुआ। अभी मैं जो एक छोटा सा आपको हिंट्स दूंगा जिससे कॉम्प्लीमेंट्री और रेसिप्रोकल वो दोनों याद करना आसान हो जाएगा, ठीक है। आप इसको नोट डाउन कर लीजिए पॉज करके, मैं इरेज कर रहा हूँ। ये हमारा कंप्लीट हो गया। इसको आपको मैंने याद करने का डिफरेंट डिफरेंट तरीका बता दिया, फिंगर में और रूट के अंदर रख के, ठीक है। चलो मैं इरेज करता हूँ। अब हमारा जो टॉपिक है स्क्वायर्स ऑफ टी रेशियोज, और दो हिंट्स देना है आपको, दो याद करने के तरीके, उसके बाद हम आइडेंटिटीज पढ़ेंगे। चलो वो तरीका क्या है कॉम्प्लीमेंट्री के लिए पहले देख लो, मैंने अलग अलग बना के दिखा रहा हूँ so that you can relate. Complementary sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta, cosec theta, ठीक है। ये साइन किसका कॉम्प्लीमेंट्री होता है, इसका साइन कॉस का, ठीक है, साइन कॉस का कॉम्प्लीमेंट्री होता है। टेन, टेन कॉट का कॉम्प्लीमेंट्री होता है, ठीक है, टेन कॉट का कॉम्प्लीमेंट्री होता है, और सेक कोसेक का कॉम्प्लीमेंट्री होता है, ठीक है। और रेसिप्रोकल अगर मैं बोलना चाहूँ इसको ऐसे ही बना के, क्योंकि यहाँ बहुत हौच-पौच हो जाएगा, ये मिक्स हो जाएगा, तो मैं यहाँ बनाता हूँ। रेसिप्रोकल क्या होगा, ये चीज़ें आपको जान अच्छे से ध्यान में रहना चाहिए, अच्छे से ध्यान में रखोगे तभी ये बन पाएगा। Sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta, cosec theta. अच्छा ये इसका रेसिप्रोकल है, ये रेसिप्रोकल वाला, और सेक कॉस का रेसिप्रोकल है और टेन कॉट का रेसिप्रोकल है। ये चीज़ आप ध्यान में अच्छे से बैठा लो, ठीक है। चलो वीडियो पॉज करके आप नोट कर लो, मैं इरेज करता हूँ। ये हो गया।
अब है हमारा squares of T ratios, squares of T ratios, squares of T ratios. तो जैसे कि एक एग्जांपल लेता हूँ, मतलब आइडेंटिटी है ये, sine square theta plus cos square theta, cos square theta is equals to one. तो ये टी रेशियोज का मैंने स्क्वायर किया, कैसे? साइन थीटा आपको पता है क्या होता है, एलएचएस में एलएचएस लेके आरएचएस प्रूव करता हूँ। साइन आपको पता है परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, ठीक है, इस ट्राइंगल से ले लेता हूँ, सबसे बेस्ट रहेगा, नाम लिखने में ईजी होगा, ठीक है, आपको समझने में भी आसान होगा। ये एक्स वाई आर जो अब तक लेते आ रहे हैं हम, ये थीटा है, ठीक है। तो sine theta is equals to क्या होगा according to that triangle, perpendicular by hypotenuse, मतलब P by H, that is X by R, उसके हिसाब से उसका स्क्वायर कर दिया मैंने, plus cos B C by A C, तो बी सी बाई ए सी हो गया Y by R, Y by R का स्क्वायर। अब देखो आप इसको खोल दो, एक्सपेंड कर दो, X square by R square plus Y square by R square, दोनों को एलसीएम ले लो, आर स्क्वायर और X square plus Y square. तो ये X square plus Y square क्या है, बाई पाइथागोरस, बाई पाइथागोरस ये है क्या, परपेंडिकुलर प्लस बेस का, perpendicular square plus base square is equal to hypotenuse square. तो अगर मैं बोल रहा हूँ कि ये X square plus Y square है तो आप लिख सकते हो direct R square by R square, ठीक है। तो ये कट गया, कट के कितना आ गया वन, और one is equal to R H S. तो ये squares of some T ratio से हमने एक आइडेंटिटी निकाला, ये जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Number one, number one identity हो गया ये, ठीक है। इरेज कर दूँ, इस तरफ करता हूँ इरेज। इसके बाद क्या है, sec square theta number two, देखो sec square theta minus tan square theta is equals to one. तो एल एच एस अगर ले लिया जाए उसी ट्रायंगल के हिसाब से, तो एल एच एस में क्या होगा, सेक का मतलब एच बाई बी और एच हाइपोटेनस क्या है हमारा आर, आर बाई बेस क्या है वाई, तो आर बाई वाई का होल स्क्वायर माइनस टेन का मतलब perpendicular by base, perpendicular by base मतलब एक्स बाई वाई का whole square is equals to, अगर मैंने एलसीएम ले लिया तो वाई स्क्वायर हो गया, ऊपर में R square minus X square, R square minus X square. अब R square minus X square आप देखो क्या होगा, by using Pythagoras theorem, R square minus X square होगा वाई स्क्वायर, तो मैं लिख सकता हूँ Y square by Y square, तो ये हो गया वन। देखो आ गया हमारा आर एच एस। तो ये भी एक आइडेंटिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला आइडेंटिटी आप लिख लो इसको, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी है। और एक थर्ड आइडेंटिटी है जो स्क्वायर्स करने से आपको निकलता है, क्या है वो, cosec square Cosec square theta minus cot square theta is equals to one. Cosec का मतलब उस ट्राइंगल के हिसाब से देखो, hypotenuse by perpendicular R by X, L H S अगर ले लिया जाए तो आर बाई एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है, माइनस कॉट का मतलब base by perpendicular Y by X का whole square, Y by X का होल स्क्वायर। तो ये क्या हो गया एलसीएम लेके एक्स स्क्वायर और ये R square minus Y square, R square minus Y square क्या होगा, एक्स स्क्वायर, ठीक है। आर का मतलब देखो क्या है, हाइपोटेनस, एक्स का मतलब perpendicular, hypotenuse minus perpendicular, hypotenuse का स्क्वायर माइनस परपेंडिकुलर का स्क्वायर is equal to base का स्क्वायर, तो बेस का स्क्वायर आ गया और ये हो गया कट के one, therefore R H S proved. तो ये आपका तीसरा आइडेंटिटी बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है, बहुत काम आने वाला है ये तीनों आइडेंटिटी। तो इसको अब मैं स्क्वायर्स ऑफ टी रेशियोज वाला टॉपिक से हटके अब सिर्फ आइडेंटिटी डिस्कस करता हूँ और ये हमारा लास्ट कंसेप्ट होगा। सबसे इंपॉर्टेंट होता है आपको फंडामेंटल जानना है। अगर आप फंडामेंटल सारा जान जा रहे हो उसके बाद आपको फॉर्मूलाज ध्यान में रखना है, जितना भी सारा फॉर्मूला है सब एक जगह कॉपी में लिख के आप उसको ध्यान में रखो। फंडामेंटल जानना मोस्ट इंपॉर्टेंट है चैप्टर का कंसेप्ट को समझना, फिर फॉर्मूलाज को ध्यान में रखना, और उसके बाद कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आपसे नहीं बनेगा, ठीक है। तो अब हम लोग कंसेप्ट को लगभग लगभग कंप्लीट करने वाले हैं। आइडेंटिटीज के कुछ फॉर्मूलाज आप लिख लीजिए, फिर मैं बुक से स्टार्ट करता हूँ। आर एस अग्रवाल से पहले स्टार्ट करता हूँ। तो नंबर वन आइडेंटिटीज, हेडलाइन से देना आप identities. Sine square theta plus cos square theta is equals to one. अच्छा, इससे तीन चार बन सकता है आपको, क्या क्या देखो, इसको मैं लिख सकता हूँ sine square theta is equals to one, ये इस तरफ आ गया तो one minus cos square theta. इसको अगर यहाँ लिख लूँ तो cos square theta is equals to one minus sine square theta. और जो एक दो है जो बहुत कंफ्यूज करते हैं स्टूडेंट्स को, मान लो कभी स्टूडेंट्स को इस तरह से आ गया कॉस स्क्वायर थीटा माइनस वन, तो ये कुछ भी नहीं होता है, होता ये है, लेकिन इसके बदले में स्टूडेंट्स क्या करते हैं, cos square theta minus one है तो ये दे देते हैं, साइन स्क्वायर थीटा दे देते हैं। लेकिन यहाँ क्या होगा, यहाँ माइनस साइन स्क्वायर थीटा होगा। आप देखो कि कॉस अगर इस तरफ आता है माइनस, ये वन भी इस तरफ आता है तो ये साइन उस तरफ चला जाएगा माइनस बन के, ठीक है। ये, ये सारा एक ही आइडेंटिटी से बन के आ रहा है इसी से। और माइनस कॉस स्क्वायर थीटा क्या होगा, sine square theta minus one, ठीक है। ये सारा एक से बना। दूसरा क्या है, सेकंड वाला जो अभी हमने लिखा, sec square theta minus tan square theta is equals to one. तो इससे क्या क्या आइडेंटिटीज निकलेगा, पहला तो sec square theta is equals to, ये उस तरफ ले जाओ आप, तो one plus tan square theta ये हो गया। और अगर वन को इस तरफ ले आओ और टेन को उस तरफ, तो मतलब इसी में से, इसमें से आप वन इस तरफ ले आओ तो क्या हो जाएगा, Tan square theta is equal to sec minus one, sec square theta minus one, ये हो गया। और इसी तरह का दो नेगेटिव वाला बोलो, जैसे अगर मैं इसको दो नहीं एक, क्योंकि इसको तो आप नेगेटिव करोगे तो ये दोनों नेगेटिव हो जाएगा, इसको नेगेटिव करके लिखो तो ये क्या हो जाएगा, देखो यहाँ लिखता हूँ मैं, माइनस टेन स्क्वायर थीटा, क्या होगा minus tan square theta, one minus sec square theta हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारा आपको याद करने का जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ ये वाला याद करना, जो अभी मैंने बोला कि स्क्वायर्स ऑफ टी रेशियोज एक दो, ये मेन वाला याद करना है। आपसे जब भी कुछ भी पूछा जाए आप उसको माइंड में ही इस तरफ से उस तरफ करके निकाल लो, ठीक है। उसके बाद थर्ड वाला क्या है, थर्ड है हमारा cosec square theta minus cot square theta is equals to one, ठीक है। तो कॉसेक को एक बार आप इस तरफ करना, फिर एक बार कॉट को, cosec square theta minus cot square theta is equals to one, cosec को आप इस तरफ करो तो ये कॉट इस तरफ आ जाएगा, one plus cot square theta, और एक बार कॉट को इस तरफ कर लो, cot square theta is equals to cosec square theta minus one. ये सारे आपको अभी क्वेश्चन बनाने में बहुत यूज होने वाला है। और अगर इसको मैं माइनस कॉट स्क्वायर थीटा कर दूं तो ये हो जाएगा one minus cosec square theta. ये सारा आइडेंटिटीज निकल गया। और कुछ है जो मैंने पहले भी लिखा है आपको क्वोशेंट वाला में, एक देख लो, वो भी, वो भी यहीं लिख दे रहा हूँ, tan theta into tan theta into cot theta equals to one, ठीक है। और देखो अगर इस आइडेंटिटी को देखो, इससे तो कुछ नहीं किया जा सकता है क्योंकि ये sine square plus cos square है, लेकिन इस आइडेंटिटी को अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ पाँच नंबर में, इससे एक आइडेंटिटी, इस आइडेंटिटी नहीं, इससे एक रिजल्ट निकाल के लाता हूँ। क्या रिजल्ट निकलेगा, sec square theta minus tan square theta is equals to one. तो ये क्या आप किस फॉर्म में देख पा रहे हो, A square minus B square, तो कह सकते हैं कि A plus B into A minus B, A plus B into A minus B is equals to one. और अगर इस, इसमें से किसी एक को आप इस तरफ ले आओ तो नीचे आ जाएगा sec theta plus tan theta is equals to one by sec theta minus tan theta, ये हो गया। इसी तरह से जो ये मैंने निकाला क्या कि अगर प्लस वाला एक ऊपर रहे तो माइनस वाला नीचे हो जाएगा। इसी तरह से आप सिक्स नंबर इससे भी लिख सकते हो, ये, ये वाला फॉर्मूला से, क्या कि cosec theta plus cot theta is equals to one by is equals to one by cosec theta minus cot theta, ठीक है। कंप्लीट हो गया हमारा आइडेंटिटीज, इसको आप नोट डाउन कर लीजिए। अब मैं आर एस अग्रवाल से बनाना स्टार्ट करता हूँ, ठीक है।
जो कि आप लोग देखिएगा इसी प्लेलिस्ट के नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, thanks for watching.
तो बुक्स चाहे न्यू हो या ओल्ड कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि चैप्टर्स वही है, कंसेप्ट वही है, क्वेश्चंस वही है। कुछ दो तीन क्वेश्चन हर साल ऐड होते जाते हैं, तो उससे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। अगर आपके पास ये सारा कंसेप्ट है अप टू Class 10 आप कोई भी क्वेश्चन बना सकते हो, थोड़ा उसमें लॉजिक लगाना होगा बस।